नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका KK Agriculture Zone YouTube channel पे। तो आज हम आए हैं गांव किरतान, जिला हिसार में और
मास्टर गुलाब सिंह के।
मास्टर गुलाब सिंह जी के खेत में। यहाँ हम बात करेंगे नींबू की खेती के बारे में। तो ये एक बहुत ही मॉडर्न जो है किसान है और ये काफ़ी समय से बागवानी कर रहे हैं। तो आज हम इनसे बात करेंगे कि नींबू का पौधा कब लगाना चाहिए, कितना टाइम फल देता है, तो कितना मतलब ज़मींदार पैसा उससे कमा सकता है। तो सबसे पहले राम राम जी आपको।
नमस्कार जी।
हाँ, तो सर मेरी ये जानकारी चाहिए फार्मर्स को, सबसे पहले नींबू का जो पौधा लगाया जाता है वो कौन से महीने में लगाना सबसे अच्छा रहता है?
इसका जी नींबू का सबसे बेस्ट तो रहता है चौमासे में, बरसात के सीजन में, जुलाई अगस्त में लगाना चाहिए।
जुलाई अगस्त के टाइम।
बाकी फरवरी और जुलाई अगस्त में दोनों में हम लगा सकते हैं इसको, और जुलाई अगस्त में।
अच्छा, जनवरी, फरवरी और जुलाई अगस्त के अंदर में इसको लगा सकते
और रही बात अगर ड्रिप पे लगाएं तो कभी भी लगाओ इसको।
हैं, ड्रिप पे किसी भी टाइम लगा सकते हैं।
हाँ, कोशिश ये करना चाहिए भी ड्रिप पे होना चाहिए पौधा, ताकि उसकी लाइफ ज़्यादा रहे, उसको नेप का पानी मिले उसने, और ड्रिप पे पौधा जल्दी तैयार हुआ है।
तो आपने जो ये कौन सी किस्म लगाई हुई है सर?
मैंने सर ये लगा रखी कुंभ काट वैरायटी है। और हाँ जी, ये ज़्यादातर तो सर्दी में आवे, बाकी अब ये एक दो साल के बाद में तो बारह मासी चलने लगी, जुलाई अगस्त में आ जाती है।
कुंभ काट वैरायटी।
पहले साल लगाया, ये छः साल का बाग हो गया जी मेरा, और पहले साल जब मैंने लगाया तो ये आया था छः महीने लेट, फिर दो महीने लेट, अब बारह मासी चलने लग गया ये।
अब मतलब बारह महीने ये फल दे रहा है आपको।
हाँ हाँ, लगभग
स्टार्टिंग के टाइम में इसका फल जो था वो जुलाई अगस्त के टाइम में आया था, अब ये बारह बारह महीने आपको फल दे रहा है।
हाँ हाँ, जुलाई अगस्त में आया, फिर वो हाँ बारह महीने ये गर्मी में थोड़ा देवे जी और सर्दी में ज़्यादा देवे।
ठीक है जी। तो जैसे सर फार्मर लगाना चाहे तो पर पौधे पे कितना खर्च आता है लगाने में?
पर पौधे में नहीं है जी, इसका खाद वगैरह इम्प्लीमेंट खड्डा खुदाई सारा कर करा के तीन सौ रुपये में पौधा सारा खर्चा हो जाए।
तीन सौ रुपये में। तो एक एकड़ में आपकी राय से मतलब कितना पौधा लगाना चाहिए एक किले में?
सर मैंने तो पौधे थोड़े सांगने लगा दिए, बाकी पंद्रह बाई पंद्रह पे लगाने चाहिए इस पौधे को, पौधे, ताकि इसमें हवा वगैरह पूरी मिले और तुड़ाई भी ठीक रहे, अंडर साइज रहे पौधा रखना चाहिए, चारों मेरे घूम करके बाई जुताई भी ठीक हो जाए।
ठीक है, ठीक है, मतलब पौधे का साइज थोड़ा छोटा रखना चाहिए ताकि ऊपर से फल तोड़ने में दिक्कत ना आए।
अच्छा अच्छा हाँ हाँ, दिक्कत ना आए और उसकी पौधे की लाइफ ज़्यादा रहे जी।
और सर जैसे ये पौधा दो साल का होने के बाद फल देना शुरू कर, दो साल के बाद इसकी कितनी केयर है, उसके ऊपर कितना मतलब फार्मर को मेहनत करना पड़ता है?
सर ये एक डेढ़ साल के बाद पौधा देने लग जाए, केयर तो पहले साल ही ज़्यादा है। जब हम पौधा लगाएंगे तो इसके नींबू जल्दी लगने लग जाते हैं। एक तो वो नींबू तोड़ने पड़ते हैं, तोड़ दो तो पौधा वो जल्दी तैयार हो जाए।
ठीक है, ठीक, मतलब एक साल तक वो पौधे के नींबू उसको तोड़ देना है।
हाँ, उसको उसको तोड़ दो और उसके बाद में जो है कि भी इसमें लगभग तीन सौ रुपये का खर्चा सारा आवे कटिंग समेत।
ठीक है, ठीक है जी।
इसकी कटिंग करते हैं फरवरी में और फिर जुलाई जून जुलाई में फिर थोड़ा हल्का फुल्का खर्चा निकलना शुरू हो जाता है।
हाँ जी, हाँ जी। हम्म, हम्म।
और सितंबर अक्टूबर में बम्पर फसल आती है और जनवरी फरवरी में तो बहुत ज़्यादा वो आपका आगे ही है। अब
ये मतलब एक साल में जी फार्मर को एक किले में कितने रुपए की लास्ट इनकम हो जाती है अगर अच्छा बाग हो, अच्छा फल उठा ले तो?
ये ऐसा है जी, एक क्विंटल अगर ये मान लो हमने इसकी दो बार तुड़ाई कर दी, आपका आगे पौधा है तो फिर भी इसका आपको दिखाई दे रहा है एक क्विंटल तो आराम से एक पौधे का है।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
तो एक क्विंटल अगर ऑन एवरेज भी लगाएं तो दस रुपये किलो अगर मार्केट में बिका है तो भी मेरे पास चार लाख का नींबू है इस किले में, परंतु मुझे चार लाख का मैंने गलत लोभ किया, ये सीधा लगाना चाहिए।
हाँ जी।
अच्छा अच्छा।
यानी दो एक लाख रुपए का मानो आप, दो लाख रुपए साल का।
मतलब आपका कहने का है कि दो लाख रुपए साल का एक किले से ज़मींदार कमा सकता है आराम से इसके
हाँ और पचास हज़ार रुपये एक्सपेंडिचर है सारा कुल मिला के सारा ही।
मतलब पूरी साल में ज़मींदार को पचास हज़ार रुपये खर्च करना है।
हाँ लेबर समेत पचास हज़ार रुपये तो एक डेढ़ डेढ़ दो लाख रुपए इसके बच जाते हैं,
डेढ़ लाख रुपए कम से कम जो है ज़मींदार नींबू की खेती में बचा सकता है।
बचा सकता है। और मैंने तो अब की बार ज़्यादा बेचे है हाँ क्योंकि मतलब भाव ठीक मिल गया तो जो ए, मैंने अक्टूबर तक तोड़ा था इसको, पौने दो लाख रुपए का बेच दिया, फिर दोबारा स्टार्ट हो गया तो अच्छी पैदा है।
ठीक है। अच्छा अच्छा आपने अच्छी मतलब पैदा ली।
लेकिन इन अभी एक्चुअल में रियलिटी है, ये मार्केट पर डिपेंड करता है। अब पंद्रह रुपये किलो बिक रहा है, मैंने दस रुपये किलो लगाया है, बीस रुपये किलो बिक गया वो भी दस बताया है, यानी दो लाख रुपए, दो लाख रुपये मानो आप।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। वो तो ऊपर नीचे होता रहता है। दो लाख रुपए बचत साल का ज़मींदार ले सकता है।
हाँ जी हाँ जी।
तो ये जो बागवानी सर आप कर रहे हैं मतलब इसकी अगर कोई साथी जानकारी लेना चाहे तो वो आपसे आके मिल सकता है तो आप उसके बारे में उसको पूरा जानकारी दे सकते
देखो जी, जो जानकारी हमें है वो दे देंगे। हमने पहले अंगूर लगाया, बाईस साल तक अंगूर रखा था, उसके बाद में किन्नू लगाया, किन्नू हमारे ज़मीन में थोड़ा कंकर है इसलिए कामयाब नहीं हुआ।
अच्छा।
अब मेरे पास नींबू है और मैं प्याज की मैं हाईटेक खेती है मेरे पास, मैं टैंक बना रखा है और ड्रिप भी काम, ड्रिप भी लगा रखी है, सारा करता हूँ।
ओके। तो ये आप पौधे कहाँ से परचेज की थी आपने जो पौधे लिए थे कहाँ से मिलते हैं?
हमने शुरू में डॉक्टर बलजीत सिंह बयान के नेतृत्व में ले आए थे शशि नर्सरी लुधियाना से तीस पौधे।
अच्छा अच्छा।
उसके बाद में हमने यहीं तैयार करे, नहीं आँख तैयार करके सप्पा वाली से एक रिश्तेदार है, किस, किसका पूर्विया ढाणी का कोई सैनी है, उन्हें हमें पौधे तैयार कराए दिए थे।
अच्छा खुद ही तैयार कर ठीक है जी।
अब वहीं सांपा वाले से फूल मिलता है।
अच्छा वहीं मिल जाता है।
हाँ जी हाँ जी, दूर नहीं है।
दूर जाने की ज़रूरत और इसके ऊपर तो फिर सब्सिडी भी मिलता होगा सर सरकार से अगर फार्मर लेना चाहे तो।
सब्सिडी मिले जी, सब्सिडी इस पर पौधे का खर्चा मिल जाता है और तीन साल तक इसका इम्प्लीमेंट देते हैं, बाईस तेईस हज़ार रुपये पर हेक्टेयर।
हाँ हाँ। तीन साल तक मतलब इसकी जो कट, कटाई वगैरह है वो मिलती है सर।
नहीं कटाई नहीं, कटाई दस साल के बाद मिलती है जी एक बार।
अच्छा कट नहीं जैसे छंगाई का वो मतलब बीस बाईस हज़ार रुपये साल का खर्चा मिल जाता है सरकार।
ना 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 जी ना, ढाई बीस बाईस हज़ार रुपये मिलते हैं पहले तीन साल बस।
हाँ पहले तीन साल ही ना उसके बाद तो पैदा शुरू हो जाती है फिर फार्मर।
हाँ हाँ उ, उ, उसके बाद नहीं मिलता।
ठीक है धन्यवाद जी आपका बताने के लिए जी मास्टर जी और बाकी हम आपका नंबर फार्मर तक शेयर करेंगे। जो भी फार्मर को समस्याएं आए उनको आप बताइए हमारा आपसे अनुरोध है।
थैंक यू जी।
ओके जी।